गाय बैलों से, ना जाने कितनी जन्मों से, शास्त्र कहते हैं, चौरा सिलाक योनियों में से निकल के हम आये हैं, तब ये मनुष्य का शरीर मिला है, हो सकता है ये दो चार बार मिल गया हो, रिफाइंड होते होते हम थोड़े अच्छे मनुष्य बन गए हैं, या फिर बिगड़ गए हैं, लेकिन ये वैग्यानिक भी बोलते हैं, कि ये मनुष्य कभी जैली फिस्स से प्रारंब हुआ है, जैली फिस्स जो पंपिंग करती है, अपना हार्ट जैस पंपिंग करता है, बुलता है, ये मनुष्य माईं से शुरू हुआ है, ये मनुष्य की फाउंडेशन जैली फिस्स से है, अनुभावी वैग्यानिक बोलते हैं, लिए शास्तर तो पहले सी बोलते हैं, कि बड़े भाग से मिला है मनुष्य का शुरूइ में, तरे तरे की यौनियों में हम बठ और आप यह नहीं समझना कि यह जो मर्मर के जो जा रहे हैं यह सभी वाप Efendimiz मनुश्टी बन जाएंगे नहीं को जानो कोई जानृफर मन जानवरों को होश नहीं है, इतनी बुद्धी नहीं है, उनकी पास सोचनी की शक्ती नहीं है, तो इसलिए वो जानवर के यौनियों में इदर उदर लुड़क पुड़क होते डोलते हैं, कभी भेडिया बनते हैं, वॉल्फ, कभी सिंग बन जाते हैं, बड़ी मांस खाने की आदत डाली जिन्दगी बर, तो सिंग चांस देती है प्रकरती, जाओ बच्चा, सिंग बन जाओ, खूब खाना, एक एक दिन में 40-40 किलो, 40 किलो मांस एक बार में सिंग खा लेता है, चाहे हो दूसरे दिन नहीं खाया है, लिए एक बार में खा लेता है, 40 किलो, खूब खाना, अभी अभ्यास किया न, कर रहा है समाज, जहां भी जाओगे, हातों में मांस, अंडे, मांस, मुर्गे, मच्च, सूर, गाय, बीफ, हर एक दुकानों पर, बड़े-बड़े इस्टोर हैं, यहां न्यूवार्क में में देखता हूँ, हर एक आदमी ऐसा, इसके आदम मांस है, क्या खा रहने, फिर चीलों में, कवों में, और मनुष में क्या बेद रह गया, वो भी मांस के उपर ही नजर रखते हैं, मनुष ने, समाज ने भी मांस के उपर ही अपनी नजर टिका दिये, और सब जगे से ध्यान आटा दिया, कि मांस काओ, अच्छा-चा कुकिंग करो, और शराप पीओ, मस्तरो, फिर तोड़ा गदा बोश तो डोला पड़ेगा, नौकरी योकरी तो करनी पड़ेगी, काम तो करना पड़ेगा, दफ्तर तो खोलना पड़ेगा, लिए ये काम मत चुको, और वो स्वाद के लिए ही एक गुलाम बना रहता है जिन्दकी पर, इसी स्वाद को पूरा करने के लिए, और वो तरह तरह के जूट वो लेगा, पाप करेगा, बेईमानी करेगा, दोका देगा, बैमन श्टासा देगा, इसी काम के लिए, खाना, पीना, सोना, बैमे तुन, निद्रा, आहार, शास्त्र कहते हैं कि ये प्रतेक जीव में भी होता है, बैमे तुन, निद्रा और आहार, भोजन, लिए मनुष्य को भगवान ने इतनी हायस्ट सोचने की शक्ति दिये, कि कम से कम अपना आहार तो शुद करके खाए, और इसे तरक्की है, आहर शुद्धी सत्व शुद्धो, सत्व शुद्धी दुरुश्मर्ती, इस्मर्ती लब्दे सर्व गरंतिन, सारे ब्रहम के गाठ ने खुल जाती है, शुद्ध आहर जिसका होता है, ब्रहम निवारन हो जाते हैं उसकी जीवन में, वो इस पश्ट द देखने लगता है, कि बुरा क्या है और भला क्या है, केवल आहर शुद्ध करने से, और समाद चूख जाता है इन बातों से, शास्त्रों में सरद्धा नहीं, भगवान को ना कारते हैं, और भोग विलाशों के लिए कुछ भी करते हैं, तो फिर अंदकार में जीवन हो जाता है, नहीं, यूटर्न ले लेना चाहिए समाज को, दिशा परिवर्तन कर देनी चाहिए, तब सुख संब्रिद्धी हाथ में लगेगी, उससे पहले नहीं, आहर के अंदर सारी सीक्रेट्स हैं, यह पंचकों सी यात्रा है आहर की, पंचकों स्तियार करता है आहर, शास्त्र तो कहते हैं, अन से ही, अन के माध्यम से ही, और यह आत्मा एक दूसरे माता पिता के गर्बस्त में चली आती है, सत्य आर फाउंडेशन है कैसे जीवन होगा आपका आर की बिना ये तो फाउंडेशन है संसार का आर ये फाउंडेशन की बात की जा रही है कि आपका फाउंडेशन कैसे निर्द हुआ है उस हिसाब से आपका जीवन चलेगा लेकिन फाउंडेशन में भी आप करेक्शन कर सकते हैं फाउंडेशन आपने चाहे गलत किया हो लेकिन आप सुधार कर सकते हैं यूटर्न ले सकते हैं चाहे माता पिताओं के मैं दिम से गलत फाउंडेशन हो गया या समाज, सौसाइटी के कारण से कुछ गलत मार्ग में भटक गए लेकिन कोई संतों के शब्दों पे विश्वास हो, सरदा हो या शास्त्रों में सरदा हो तो आप ये गलत मार्ग को छोड़ दीजिए ये दुख का कारण बनेगा और सत्त मार्ग पर आ जाईए आपके जीवन के रत को सत्त पत पर लाईए तभी आपको सुख मिलेगा तभी आपकी आयू लंबी होगी आयू सत्त बुद्धी डवलप होगी आयू सत्त बलारोग्या सुख प्रीती विवर्दना इनका इनमें बृद्धी होगी विवर्दना मींस बृद्धी होना विकास होना आपकी बुद्धी का विकास होगा आयू का विकास होगा स्वास्त का विकास होगा प्रीती का विकास होगा प्रीती के फूल लगेंगे आपके बगीचे में इरदे रूपी बगीचे में प्रेम के जरने फूटेंगे जब आपका आर शुद्ध होगा प्रेम मई होगा, प्रेम से पकाया होगा इमानदारी से कमाया होगा, शाका आरी होगा और प्रभू को और अरपन किया होगा कि आओ मेरे प्रभू, आपने मुझे सब कुछ दिया, निहाल कर दिया, सुन्दर नेतर दिये, बुद्धी दिये, और शुद्ध भोजन दिया, सुन्दर गेहूं, बासमती राई, सुन्दर दाल, सबजिया, चटपड़, सब कुछ है, कोई कमी ने, रश युक्त है, घी दू गी, गेहूं, चावल, सबजिया, फ्रूट, ड्राइब फ्रूट, नाना प्रकार के भिंजन, शाकाहारी के अंदर, शाकाहार भोजन में हैं, उनको ग्रेण कीजिए, ये आपकी सबसे स्रेष्ट बुद्धी का सूचक है, कि आप बुद्धी मान हैं, यू आरे वाइज मैं, वेखाम ए वेजिटेरियन परसंग, ओभवान ये गीता में प्रेणा देते हैं समाज को, आयू सत्त बला रोग्या, सुख प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिकदाह, इस्थिरा, हिर्द्या, आहारा सात्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त कोश कोश ही यात्रा अन्न है आपका शरीर अन्न है प्रानवायू अन्न है मनों में कोश है अन्न से ही मनों में कोश है ज्ञान में कोश है विज्ञान में कोश है और उसके पर आत्मा है सच्चिदानंद तो अपने जो परकोटे हैं पांच जिनको पंच कोस कहा है इन परकोटों को सतोगुणी बनाईए शुद्ध बनाईए आपका शरीर सतोगुण में रहना चाहिए आपका बलड सीमन सतोगुण होना चाहिए आपकी प्रानवायू सतोगुण चलनी चाहिए सतोगुण में बुद्ध कर्म होते हैं, आपका मन, बुद्धी, एहंकार, चित्त, के विछार, यह सब सतोगुन में होने चाहिए, तो यह तब को होगे सतोगुन में, जो आप आहार सतोगुनी करेंगे, सतोगुनी ब्रक्ति गो भी रजोगुणी आहार डुबो देता है सतोगुणी बना देता है मेरा मतलब तात पर यह कहने का तमोगुणी आहार ग्रेन करोगे तो आप कितने भी सतोगुणी हो गिर जाओगे तमोगुण में आ जाओगे चाहे माहत्मा हो या ब्राह्मन हो या और कोई सादू पुरुस हो या बड़ी योगी पुरुस हो आप आहर जब बिगाड रहे हो तो आप सब बिगड जागा आपका सारा सारे ब्रश्ट, बुद्धी ब्रश्ट, मन ब्रश्ट आहर के उपर बहुत डिपेंड करता है आप से प्रार्तना है आप सही करें, शुद्ध आहर करें आपकी किचन शुद्ध हो लाग बोलें डॉक्टर डॉक्टर तो जो करेगा वो ही तो बोलेगा डॉक्टरों ने अपना शरीर जब सतोगुनी नहीं बनाया डॉलप किया तो आपको कैसे वो सतोगुनी चीज बतलाएगा कोई अच्छे बैद से परामर्श करेंगे तो आपको सत्पत को बताएगा सतोगुनी सत्शब्दी बोल रहा है कि सत्पत ये सत्थ है सत्गुन, ये गुन सत्थ है इस गुन से ही, इस क्वालिटी से ही आप छलांग मार सकते हैं इटरनीटी की और वैकुंट की और और कोई जर्या नहीं रजगुन है रज यानी मिट्टी ये मिट्टी में मिलाएगा इदरी बार बार, इदरी जन्मोगे, इदरी मरोगे इदरी जन्मोगे, इदरी मरोगे इसका नाम रज है, रज मानी मिट्टी, रजगुन, फिर तम यानी अंदकार, यह हमेशा जनम जनम तुमको अंदेरे में, जैसे कौकरोचेज रहती हैं, चुए रहती हैं, जितना अंदकार होगा उतने इंसेक्ट्स जादा होंगे, ऐसे ही आपको अंदकार में कीडे मकोडों की तरह रखेगा, ऐसे जीवन में रखेगा, तो बुद्धी मत्ता कहां है आपकी, सत्वगुन में होनी चाहिए, सत्वगुनी बनिए, सत्वगुन के लिए, सत्वगुनी आर कीजिए, रखेगुनी आर का वरनन भगवान सरी कृष्ण नहीं आपर किया है, कट्व अमल लवनाति उष्ण तिक्ष्ण विदाहिना, आहारा राजा ससेश्टा, दुख शोका मैं प्रदा, अब देखिए, सैकिंड नंबर है, रखेगुनी आर, भगवान ने पहले कह दिया, इस लो पिचार धारा को, अपनी सुभाव को, अपनी नेचर को, अपनी बुद्धी को, तो उनको रखेगुनी आर ही पसंद आया, इसमें क्या होते हैं, कट्व, कड़े, कड़े आहार, जो कड़वाट देते हैं, अमल, अमल कहते हैं, कट्व, अमल, लवनाच, उश्न, तीक्ष्न, विदाही नहां, अमल यानि खटे, कड़वे, खटे, तीके, विदाही नहां, जो जलन पैदा करते हैं, तीक्ष्न, तीके, ज़्यादा मिर्ची मसाले भरे हैं, रूक्ष, रूके, जिनमें कोई प्रेम नहीं है, रूके हिर्दे से पनाएं, पकाएं, रूके हिर्दे, प्रेम बरे हिर्दे से कोई शिकार करता है, कि हिर्दे में प्रेम बराओ और शिकार कियाओ, बड़ा रूखा हिर्दे चाहिए शिकार करने के लिए, एक चिडिया को मारने के लिए बड़ा रूखा सा हिर्दे तब ये शिकार होता है, ये रूखा शिकार, इसे प्रेम नहीं होता है प्रेम बड़ा शिकार कैसे? प्रेम बड़ा इर्दे शिकार नहीं कर सकता शिकार करने से पहले इर्दे को रूखा बनाना पड़ता है जैसा आपका विवाहार किसी के साथ में रूखा होता है मुँ फिर के निकल जाते हैं थोड़ा मुँ फुला लेते हैं आखे टेडी कर लेते हैं तर्रिर लेते हैं कि नहीं बात करने हैं निकल चलो जाए रूखा सा सुभाव दिखाते हैं रूखा भी हवार करते हैं ऐसे रूखा हिर्दे चाहिए कुछ वाइलेंटी फूड अरजित करने के लिए इतनी सुन्दर पंची होता है कैसे मारोगे इतनी सुन्दर बन में हिरन होते हैं उनके बच्चे होते हैं घास खाते हैं किसी को नुक्सान नहीं करते हैं सताते हैं ऐसे निर्दोस को कैसे मारोगे अगर रुखा हिर्दय नहीं है आपका तो तो रजगुनी पुरुष रूखे होते हैं और रूखाई भूजन करते हैं फिर क्योंक जिनका भूजन करते हैं वो भी इनसे कोई प्रेम करता नहीं है शेकारी से हिरन क्या प्रेम करेगा वो भी रूखा हो जाता है मोर नास्ता है उसी के सामने जो उसका प्रेम ही होता है जो प्रेम की नजर से उसे देखता है मारने की दृष्टी से कोई देखता है उसके सामने कैसे नहीं तीके, चटपटे, मांस, इत्यादी, भोजन नहीं करना चाहिए रजोगुन में ये जादा होता है तमोगुन में तो बिलकुली निमनिश्टर पर होता है सड़ा गड़ा बासी सब कुछ होता है देखा जा तो तमोगुन का ही उचा सिरा जो है ये रजोगुने और तमोगुन का नीचला सिरा है वो तमोगुन है कई रजोगुन का जो नीचे का भाग है उसको तमोगुन बोला है और रजोगुन के उंचे सिरे को रजोगुन बोला है रजोगुन तमोगुन से बाहर निकलेंगे तब ही आपको वरना रजुगुन में तो दुख है, शोक है, चिंता है, फिकर, और बीमारिया है, दुख शोका मैं, आम है वानी बीमारी, प्रदायानी प्रदान करने वाले होते हैं ये भोजन, कडवे क्या हैं, शराब कडवी हैं, ज्यादा कडवे, नमक वगरा खा रहे हैं, साल्टी, ब्लड प्रेसर हो रहा है, शराब हैं, ये कडवे हैं, तंबा कुँ है, तंबा कुँ मीटी होती है, कडवी होती है, उल्टी आ जाए, अमल है, अमल भी कडवी होती है, बहुत कडवी होती है सारे ब्लड को कड़वा कर देती है यह सब रजोगुन थमुगुन है कट्रो अमल लवनात उष्ण तीक्ष्ण विदाईना आहारा राजस सेश्टा दुख शोक आमेप्रदा यह राजसों को प्रिय आहर जो है यह राजसी आहर यह दुख और शोक यानी चिंताएं और दुख और आमे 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 यानी बीमारी यह बीमारी को देने वाले हैं आपको सिक करने वाले हैं मन को मस्तिस को विचारों को बुद्धी को शरीर को सिक कर देंगे बीमार कर देंगे इसलिए रजोगुनी समाज भी दुखी है बीमार है और चिंतागरस्त है वर्ण वर्ण पर्ण और दो पता है